दुनिया ज़माने से रिश्ते मिटाए।
हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से नेम आर्ट वाली रील्स वीडियो बनाने वाले हैं, जो कि इस समय इंस्टाग्राम पर काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। अगर आप भी कुछ इस प्रकार का वीडियो बनाकर अपलोड करते हो तो आपकी वीडियो भी वायरल हो सकती है। तो फ्रेंड, वीडियो बनाने के लिए हमें दो एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। एक का नाम है पिक्सल लैब और दूसरे का नाम है VN। तो ये दोनों ऐप आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएंगे, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पर हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। अब यहाँ से आपको अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में एरो पर क्लिक करना है और इस टेक्स्ट को यहाँ पर डिलीट कर देना है। एंड यहाँ पर हमें दोबारा से एरो पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर आपको नीचे के साइड में चार नंबर पे बॉक्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कलर में जाना है। तो कलर में यहाँ पर आपको ब्लैक को सिलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ से आपको ओके कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फ्रॉम गैलरी में क्लिक करना है और यहाँ से हम अपने फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो इस फोटो का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर ले रहा हूँ। फ्लावर वाले फ़ोटो को ऐड करने के बाद यहाँ से हमें डन कर देना है। एंड यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से इसकी साइज़ को आपको अच्छे से जूम कर लेना है। अब जूम करने के बाद क्या करना है, यहाँ पर हमें एरो पर क्लिक करना और इसे हमें लॉक कर देना है। एंड यहाँ से हमें दोबारा से एरो पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम दोबारा से प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें टेक्स्ट पर जाना है। उसके बाद यहाँ पर हमें न्यू टेक्स्ट पर डबल टैप करना है। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे कुछ इस प्रकार से। अब इस टेक्स्ट को हमें कुछ इस प्रकार से डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद यहाँ पर आपको अपने नाम को टाइप कर लेना है। जो भी आप लिखना चाहते हो यहाँ पर आप लिख सकते हो। उसके बाद यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से ले आना है। लाने के बाद क्या करना है, इसकी साइज़ को थोड़ा सा जूम करेंगे। जूम करने के बाद यहाँ पर आपको ये पर क्लिक करना है नीचे के साइड में, और यहाँ पर हम आ जाएंगे, देख सकते हो वो फॉन्ट में। तो ये भी फॉन्ट पर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे फॉन्ट के स्टाइल आ जाएंगे। जिस फॉन्ट को आप यूज करना चाहते हो उसे यूज कर सकते हो। तो जैसे मुझे ये वाला फॉन्ट ऐड करना है तो इस पर क्लिक कर देना है और हमारा ऐड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड में ओके पर क्लिक कर देना है और इसकी साइज़ को आप अपने अकॉर्डिंग अच्छे से रख सकते हो। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से। अब रखने के बाद क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमें स्टॉक में आना है। स्टॉक में आने के बाद यहाँ पर हमें इसे क्लिक करना है और इसे हमें ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ से हमें ओके कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम दोबारा से प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें न्यू टेक्स्ट पर डबल टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर हम कुछ इस प्रकार से आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको इमोजी पर क्लिक करना है। इमोजी पर क्लिक करने के बाद आप जो इमोजी रखना चाहते हो उसे आप यहाँ पर रख सकते हो।
उसके बाद यहाँ से आपको डन कर देना है। डन करने के बाद लाना है यहाँ पर इसकी साइज़ को छोटा करके यहाँ पर हमें नीचे के साइड में ऐसे करके इसे सेट कर देना है। अब फ्रेंड इस फोटो को हमें एक बार सेव कर लेना है, तो उसके लिए यहाँ पर इस वाले बॉक्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेव एज इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करना है, तो इसे हमें अल्ट्रा सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर हमें सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारा फोटो सेव हो चुका है। अब यहाँ से हम बैक आ जाएंगे कुछ इस प्रकार से। अब फ्रेंड यहाँ से हम अपने VN ऐप को ओपन कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड मैं यहाँ से अपने VN ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फोटो पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक ब्लैक कलर के बैकग्राउंड का सिलेक्शन कर लेना है। तो इसका डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद नीचे के साइड में एरो पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम ऊपर के साइड में ओरिजिनल पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड आपको सामने बहुत सारे रेशियो आ जाएंगे। तो जिस रेशियो में आप बनाना चाहते हो उसे आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर 9.16 वाले में बनाऊंगा कुछ इस प्रकार से। तो हमें सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पर हमें टच कर देना है और यहाँ पर हम एंडिंग पोजीशन पर आएंगे। तो यहाँ पर जो हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है ये इसे हमें डिलीट कर देना है और यहाँ पर स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें top to add sticker and पिप पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम वीडियो फोटो पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में फ़ोटो पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर अपने उस फोटो को ऐड कर लेना है जिस फोटो को हमने पिक्सल लैब में बनाया था, तो उसी वाले फ़ोटो को ऐड करना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से आपको अच्छे से जूम कर लेना है। जूम करने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में आना है। तो यहाँ पर हम आ जाएंगे मास्क में। मास्क में आने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, मिरर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको इसकी साइज़ को कुछ इस प्रकार से यहाँ पर नीचे वाले एरो को सिलेक्ट करेंगे, ऐसे सिकोड़ देना है कुछ इस प्रकार से और लाना है हमें ऊपर के साइड में इसे ऐसे करके सेट कर देना है। अब फ्रेंड्स इसमें हम की फ्रेम ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आपको की फ्रेम पर क्लिक करना है और इसे हमें थोड़ा सा आगे की तरफ ले जाना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर हमें बड़े वाले एरो को सिलेक्ट करना है और कुछ इस प्रकार से बढ़ा देना है और यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे की तरफ ले आएंगे ऐसे करके, देख सकते हो फ्रेंड। और इसे हमें छोटे वाले को भी थोड़ा सा खोल देना है, ज़्यादा नहीं, आपको थोड़ा सा करना है। उसके बाद हम थोड़ा सा और आगे करेंगे की फ्रेम को। तो यहाँ पर हमें एक बार फिर से की फ्रेम पर कर देना है और इसे हमें बड़े वाले एरो को हमें कुछ इस प्रकार से ओपन करना है और थोड़ा सा आगे की तरफ लेकर आना है। और यहाँ पर हमें इस छोटे वाले एरो को भी थोड़ा सा खोल देना है। उसके बाद थोड़ा सा और आगे की तरफ में आएंगे तो यहाँ पर हमें की पर क्लिक करना है एंड इसे हमें थोड़ा सा कुछ इस प्रकार से बड़े वाले एरो को खोलना है, देख सकते हो फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पर हमें छोटे वाले एरो को एकदम से खोल देना है एंड यहाँ से हम डन कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा कुछ इस प्रकार से इफेक्ट बनकर तैयार हो चुका है, देख सकते हो फ्रेंड। अब फ्रेंड यहाँ पर हम दोबारा से पिप पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको वीडियो फोटो पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। तो इसका डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है। अब सिलेक्ट करने के बाद क्या करना है, आपको यहाँ पर नीचे के साइड में ब्लेंडिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें इसे स्क्रीन कर देना है एंड यहाँ पर इसकी साइज़ को कुछ इस प्रकार से हमें बड़ा कर लेना है, देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से इतना बड़ा आपको कर लेना है एंड लाना हमें इसे ऐसे करके सेट कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें इस रेड वाले वीडियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको फिल्टर में आना है। तो फिल्टर में आने के बाद यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट में आना है। तो यहाँ पर आपको आ जाना है ह्यू में कुछ इस प्रकार से। तो इसे आप घटा बढ़ा के कुछ इस प्रकार से आप चाहो तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, बट मुझे यहाँ पर कलर चेंज नहीं करना है, आप चाहो तो कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से हमें डन कर देना है। तो चलिए फ्रेंड आपको हम वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं कि हमारा वीडियो कैसा बनकर तैयार हुआ है। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और यहाँ पर आपको नीचे के साइड में सेव पर क्लिक कर देना है और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।